अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। आप सभी का स्वागत है। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं। बच्चों, आपकी परीक्षाएँ आ रही है ना? तो बच्चों, आपके एस ए टू एग्ज़ाम्स आ रहे हैं तो आपको करना है रिवीजन संशोधन। तो देखिए बच्चों, वर्णमाला, स्वर, वॉवेल्स कितने हैं बच्चों ये? तेरह है। कितने हैं? तेरह है। तो बच्चों देखिए, अ, आ, इ, ई, उ ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अम, आहा। तो बच्चों, आपको किस तरह के प्रश्न पूछे जाएँगे, किस तरह के क्वेश्चंस आएँगे आपके एग्जाम्स में? बाद में आने वाले वर्ण। पहले क्या आएँगे? बाद में आने वाले वर्ण पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। अ के बाद आ, छोटी ई के बाद बड़ी ई, उ के बाद ऊ, री के बाद ए, आई के बाद ओ, औ के बाद अम, आहा। तो बच्चों, हमने कौन से अक्षर पढ़े हैं अभी? बाद में आने वाले वर्ण पढ़े हैं। अभी हम सीखेंगे पहले आने वाले वर्ण। आ के पहले अ, ई के पहले ई, उ के पहले उ, ए के पहले री, ओ के पहले आई, अम के पहले औ, आहा के पहले अम। तो बच्चों, आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। पहले, बाद में, बीच में आने वाले वर्ण, ठीक है। तो पहले आज हम सीख रहे हैं स्वर के पहले, बाद में और बीच में आने वाले वर्ण सीख रहे हैं। बीच में आने वाले वर्ण आ और ई के बीच में आ आता है, ई और उ के बीच में उ आता है, री और आई के बीच में ए आता है, ओ और अम के बीच में औ आता है। इसी तरह आ और बड़ी ई के बीच में छोटी ई आती है, उ और री के बीच में उ आता है, ए और ओ के बीच में आई आता है, औ और आहा के बीच में अम आता है। है ना बच्चों? ये कौन से अक्षर है? बीच में आने वाले वर्ण। वर्ण को और क्या कहते हैं? अक्षर भी कहा जाता है। तो बच्चों, आज हम सीखे हैं अ से आहा तक आने वाले वर्ण। इसे अच्छे से उच्चारण कीजिए। अगर आप ये सारे वर्ण फर्स्ट क्लास में अच्छे से सीख जाएंगे तो आपको आगे दिक्कत नहीं होगी, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी कि ये कौन सा अक्षर है, इसके बाद कौन सा अक्षर आता है, है ना। इसका उच्चारण अच्छे से कीजिए बच्चों, जैसा कि अ, आ, इ, ई, उ ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अम, अहा। तो बच्चों, हमें जो प्रोनाउंस करना है एक एक वर्ण को अच्छे से प्रोनाउंस करके इसे अच्छे से प्रैक्टिस करना है आपको, ठीक है? तो हमने क्या सीखा आज? स्वर के बाद में आने वाले वर्ण, है ना? हाँ और स्वर में पहले आने वाले वर्ण, जो अक्षर, जो वर्ण आ से पहले, जैसा कि ई से पहले, उ से पहले, ए से पहले, ओ से पहले, अम से पहले, अहा से पहले, ठीक है? यहाँ पर बीच में आने वाले वर्ण भी दिए गए हैं और आपको इस तरह से भी दिया जाएगा, जैसा कि पहले और बाद में आने वाले वर्ण। तो बच्चों देखिए आपको आ, आ के पहले और बाद में कौन सा वर्ण आता है? कौन सा आता है? अ और ई, है ना बच्चों? इस तरह से भी प्रश्न पूछे जाएँगे, ठीक है? हाँ तो अभी देखिए उ उ के पहले और बाद में आने वाला वर्ण कौन सा है? उ के पहले कौन सा आता है? ई, उ के बाद उ, है ना? हाँ इस तरह से भी वर्ण आपको प्रश्न पूछे जाएँगे आपकी परीक्षा में। जैसा कि ए ए के पहले कौन सा आता है? ए के पहले कौन सा आता है बेटा? री, आई। इस तरह से भी आपको फिल इन द ब्लैंक्स पूछे जाएँगे, ठीक है? हाँ तो चलिए बच्चों, इसे अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और ये जो भी स्वर है इसे टू टाइम्स लिखना है आपको। कितने टाइम्स लिखेंगे आप ये? टू टाइम्स लिखेंगे, ठीक है बच्चों? धन्यवाद।